विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली, मैं नीर भरी दुख की बदली। वेदना और करुणा की कलम से अंकित, अश्रु नीर से सिंचित, रहस्य का आवरण ओढ़े इन पंक्तियों की रचयिता हैं MAHADEVI VERMA। छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों में से एक MAHADEVI VERMA के विराट रचना संसार में अभिव्यक्ति के कई रंग हैं, लेकिन स्वयं उन्होंने उम्र भर श्वेत रंग का परिधान पहना, तख्त पर सोई और कभी शीशा नहीं देखा। व्यक्तित्व में संवेदना, दृढ़ता और विद्रोह का विलक्षण संतुलन। अध्यापक, कवि, गद्यकार, कलाकार, समाजसेवी, विदुषी, प्रभावशाली व्याख्याता के सतरंगी संसार की एक अद्भुत बुनावट। भाव, भाषा और संगीत की कल कल बहती त्रिवेणी। हिंदी साहित्य में MAHADEVI VERMA का आविर्भाव उस समय हुआ जब खड़ी बोली का आकार परिष्कृत हो रहा था। उन्होंने छंदों के नए दौर को गीतों का भंडार दिया और भारतीय दर्शन को वेदना की हार्दिक स्वीकृति दी। छायावादी काव्य को अगर जयशंकर प्रसाद ने प्राकृतिक तत्व दिया, निराला जी ने उसमें मुक्त छंद की अवतारणा की और पंत जी ने उसे सुकोमल कला प्रदान किया, तो छायावाद के कलेवर में प्राण प्रतिष्ठा करने का गौरव MAHADEVI VERMA को ही प्राप्त है। MAHADEVI VERMA का जन्म 26 मार्च 1907 को उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में हुआ। घर का माहौल काफ़ी सुसंस्कृत था। साहित्य के सारे संस्कार इन्हें घर से ही मिले। जब ये बड़ी हो रही थी, देश में स्वतंत्रता की चेतना अपना विस्तार कर रही थी। पिता बाबू गोविंद प्रसाद शिक्षक थे और माँ हेमरानी देवी भी साहित्यिक अभिरुचि रखती थी। उन्होंने ही अपनी बेटी को संस्कृत और हिंदी में पढ़ाई करने की प्रेरणा दी। बचपन से ही मिले परिवार के शैक्षिक संस्कारों ने जहां एक ओर महादेवी के भावी जीवन को एक दिशा देने का काम किया, वहीं मात्र नौ वर्ष की उम्र में ही कर दिए गए विवाह से उनका निजी जीवन उपेक्षा और पीड़ा के एक गहरे भाव से भर गया। सामान्य स्त्री पुरुष के रूप में उनके संबंध भी मधुर ही रहे, लेकिन महादेवी जी ने ताउम्र विवाहित जीवन को अपनी स्वीकृति नहीं दी। बावजूद इसके इनके गीतों में अज्ञात सत्ता के प्रति प्रणय निवेदन है। कदाचित इसीलिए इन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा गया है। MAHADEVI VERMA के काव्य में विरह की प्रधानता है, जो लौकिक न होकर अलौकिक है। स्वयं महादेवी जी अपनी वेदना को मधुमय पीड़ा कह गई हैं।
MAHADEVI VERMA का कार्य क्षेत्र लेखन और संपादन रहा। इलाहाबाद के प्रयाग महिला विद्यापीठ की वे प्रधानाचार्य एवं कुलपति भी रहीं। वर्ष 1923 में उन्होंने महिलाओं की प्रमुख पत्रिका चांद का कार्यभार संभाला। 1930 में निहार, 1932 में रश्मि, 1934 में नीरजा तथा 1936 में सांध्य गीत नाम के उनके चार कविता संग्रह प्रकाशित हुए। वर्ष उन्नीस में इन चारों काव्य संग्रह को उनकी कलाकृतियों के साथ वृहद आकार में यामा शीर्षक से प्रकाशित किया गया। इसके अलावा उन्नीस सौ उनसठ में ऋग्वेद के मंत्रों का हिंदी अनुवाद सप्तपर्णा, प्रथम आयाम 1974 में और वर्ष 1990 में अग्निरेखा MAHADEVI VERMA के प्रमुख काव्य संग्रह में शामिल हैं। न उपन्यास लिखा, न कहानी, न ही नाटक, फिर भी MAHADEVI VERMA श्रेष्ठ गद्यकार हैं। महादेवी का गद्य जीवन की आंच में तपा हुआ गद्य है, निखरा हुआ निथरा हुआ गद्य है। उनके ग्रंथ लेखन में एक ओर रेखा चित्र, संस्मरण या फिर यात्रा वृत्त हैं, तो दूसरी ओर संपादकीय, भूमिकाएं, निबंध और अभिभाषण और सब में संपूर्ण जीवन का वैविध्य रचा बसा है। बिना कल्पना और काव्य रूपों का सहारा लिए कोई रचनाकार गद्य में कितना कुछ अर्जित कर सकता है, यह महादेवी की रचनाओं के स्पर्श से ही महसूस किया जा सकता है। कई सम्मान और पुरस्कार MAHADEVI VERMA के नाम के साथ जुड़कर गौरवान्वित हो रहे हैं। काव्य संग्रह नीरजा के लिए 1934 में सक्सेरिया पुरस्कार, 1942 में स्मृति की रेखाएं के लिए द्विवेदी पदक के साथ ही उन्नीस सौ बिरासी में यामा नामक काव्य संकलन के लिए MAHADEVI VERMA को भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया। 1956 में भारत सरकार ने उनकी साहित्यिक सेवा के लिए उन्हें पद्म भूषण की उपाधि दी, तो वर्ष 1988 में मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। MAHADEVI VERMA भारत की 50 सबसे यशस्वी महिलाओं में भी शामिल हैं। उन्होंने सक्रिय तौर पर आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन महात्मा गांधी के विचारों का उनके जीवन पर गहरा असर था। वे जीवन पर्यंत अपने लिए ऐसे कार्य खोजती रहीं जो स्त्री शिक्षा और सशक्तिकरण को पहले आधार दे और फिर धार दे। बीसवीं सदी के आरंभिक वर्षों में पहली बार भारतीय मन सामूहिक मन नहीं, व्यक्ति मन हो रहा था। सामंती मूल्य टूट रहे थे। व्यक्ति मन स्वतंत्रता की आकांक्षा अनुभव करने लगा था। उसे अपने अस्तित्व का एक नया बोध हो रहा था। MAHADEVI VERMA की कविता इसी स्वतंत्र होते स्त्री मन का कलात्मक उद्गार थी। 11 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को इलाहाबाद में स्त्री मन की इस संवेदनशील चितेरी ने आखिरी सांस ली। महाप्राण निराला द्वारा हिंदी के विशाल मंदिर की सरस्वती की उपमा से अलंकृत हिंदी साहित्य की अमर लेखनी MAHADEVI VERMA को शत शत नमन।
नमस्कार, मैं हूँ शिव नारायण, DD Bihar के कार्यक्रम में दर्शकों आपका स्वागत है। आज MAHADEVI VERMA के जीवन और उनके साहित्य पर केंद्रित हम जो चर्चा करेंगे उसका विषय होगा MAHADEVI VERMA का दुखवाद और लोक धर्म। तो चर्चा को आरंभ करने से पहले आइए हम आज के अपने गुणीजनों से, आज के अपने विशेष अतिथियों से आपका परिचय करवाते हैं। सबसे पहले मैं आपका परिचय करा रहा हूँ राष्ट्रीय ख्याति की प्रसिद्ध लेखिका पद्मश्री उषा किरण खान जी, आपका अभिनंदन है दीदी। उसके बाद मैं आपका परिचय कराता हूँ यशस्वी अध्यापक एवं समालोचक डॉक्टर कैलाश प्रसाद सिंह स्वच्छंद जी से, जो आज की चर्चा में हमारा ज्ञानवर्धन करेंगे। आपका भी अभिनंदन है कैलाश जी।
धन्यवाद।
जैसा कि आप जानते हैं कि MAHADEVI VERMA जी, महीयसी MAHADEVI VERMA जी हिंदी कविता में दुख के उत्सर्जक कवयित्री के रूप में ख्यात है। एक जगह अपना परिचय देते हुए कविता में उन्होंने खुद ही लिखा, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली, मैं नीर भरी दुख की बदली। तो उनके जीवन का जो दुख था, उस दुख को उन्होंने सभी स्त्रियों के जीवन के दुख के रूप में सामान्यीकरण करते हुए, एक ऐसे उसे लोक धर्म से जोड़ते हुए एक ऐसा आस्वाद उत्पन्न किया उन्होंने हिंदी कविता में, जो भारतीय दर्शन की एक पहचान बन गई। तो आइए हम इस पर चर्चा करते हैं। और सबसे पहले दीदी मैं आपसे संबोधित होना चाहता हूँ कि MAHADEVI VERMA दुखवाद के कवयित्री के रूप में उनको जानते हैं लोग, इस पर तो हम आपसे चर्चा करेंगे ही, लेकिन इसके पहले चूँकि आप उनसे जुड़ी रही हैं और जब प्रेमचंद का जन्मशती वर्ष मनाया जा रहा था 1980 में, तो वे पटना भी आई थी, MAHADEVI VERMA जी पटना भी आई थी, प्रेमचंद की मूर्ति की स्थापना उन्होंने की है पटने में। तो और भी कई अवसरों पर वो यहाँ आती रहीं, तो कुछ उनके बारे में आप संस्मरण सुनाएँ और फिर हम लोग उनके इस चर्चा में शामिल होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद कि आज ऐसे सुंदर सुअवसर पर जब महीयसी MAHADEVI VERMA को हम सब बैठ के याद कर रहे हैं, आ, हम बैठे हैं और आपने हमसे ये प्रश्न पूछा तो बहुत सारी यादें सचमुच में घेरने लग गई हैं।
जी, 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 जी। जी, जी। हाँ, हाँ।
MAHADEVI VERMA एक कल्ट के रूप में हम लोगों के सामने थी।
और उनसे बड़ा हमने किसी को ना माना था ना अभी तक मान रहे हैं।
अभी अभी तो माने बिल्कुल।
तो हमारे यहाँ वो हर प्रकार से आदर्श थी, कवयित्री के रूप में या स्त्री विमर्शकार के रूप में एक तरह से वो प्रस्थान बिंदु थी MAHADEVI VERMA.
जी जी। बिल्कुल। जी जी। जी जी।
तो जिसका कि हम लोग धीरे धीरे ये जो आपने पहले ही पढ़ा विस्तृत नभ का कोई कोना, तो उस विस्तृत नभ के हर कोने में महादेवी को हम देखते हैं।
का कोई जी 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 जी। देखते हैं, बिल्कुल।
और वो नीर भरी दुख की बदली को अगर सकारात्मक ढंग से हम देखें तो वो बदली हम लोगों के लिए थी जो बरसी और हम सब उसे आप्यायित आज तक हैं और उनकी जो अगली खेप उससे अगली खेप आगे बढ़ रही है और वो आगे बढ़ के हम लोग आज MAHADEVI VERMA के चरण चिन्हों पर ही चल रहे हैं।
जी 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 जी। थी। आप आई थे। जी जी। जी जी। चल रहे हैं जी जी।
लेकिन हम आपको संस्मरण ये सुनाते हैं कि जब MAHADEVI VERMA यहाँ आई थी अस्सी में, अस्सी की बात कर रही हूँ मैं, और वो उन्होंने प्रेमचंद की मूर्ति स्थापित की, सौवां साल था या एक सौ पच्चीसवां, हमको याद नहीं आ रहा है, सौवां था, हाँ।
जी जी। अस्सी में आई थी जी जी। हाँ। जी जी। वो सौवां साल था, जन्मशती वर्ष था। जी।
तो उसके बाद एक यहीं पर इंडस्ट्रियल एसोसिएशन हॉल में एक MAHADEVI VERMA के सम्मान में संगोष्ठी हुई थी।
जी जी।
सारे गण्यमान्य साहित्यकार बैठे थे, नए से पुराने तक, और उनके अत्यंत प्रिय और उनकी उनके वो भी प्रिय थी, वो बहुत बड़े विख्यात यहाँ के पत्रकार जितेंद्र सिंह कहे जाते थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और जितेंद्र जी MAHADEVI VERMA के स्वागत करने में इतने उत्साहित हो गए थे कि कुछ का कुछ बोल गए, लेकिन सब हंसने लगा और महादेवी जी भी हंसने लगी, जबकि महादेवी जी बहुत गंभीर थी।
जी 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 जी। जी जी। जी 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 जी। जी जी।
और उन्होंने उनको आशीर्वाद दिया और कहा कि अरे ये भावातिरेक में ऐसा बोल रहे हैं।
हाँ बिल्कुल।
बड़ी स्वाभाविक, बिल्कुल माँ की तरह वो दिखाई दे रही थी।
स्वाभाविक बिल्कुल।
उसके बाद मैं आपको संस्मरण का एक दूसरा किस्सा सुनाऊं कि MAHADEVI VERMA पुरस्कार एक बिहार सरकार देती है महिलाओं को।
जी जी।
उसका पहला पुरस्कार हुआ था शिवानी को दिया गया था, तो दोनों ही नाम टक्कर का था।
जी जी। जी जी।
उसको देने के लिए MAHADEVI VERMA आई थी, अपने हाथ से उन्होंने दिया था, कहीं ना कहीं फोटो होगा, अब खोजना पड़ेगा।
ओह अच्छा वाह। अच्छा अच्छा। हाँ।
तो MAHADEVI VERMA ने उस समय क्या कहा था? कहा था मैं बिहार की बेटी हूँ, क्योंकि भागलपुर में उनके पिताजी शायद कुछ दिन पोस्टेड थे,
हम्म जी जी। हाँ और उनकी आरंभिक पढ़ाई भी भागलपुर में हुई थी, प्राथमिक कक्षाओं की पढ़ाई उनकी भागलपुर में हुई थी।
भागलपुर में हुई थी, हो, हाँ हुई थी। ये चर्चा महादेवी जी ने अपने मुंह से कहा और लोग गदगद हो गए।
जी।
ये बहुत ही एक बढ़िया और रोमांचकारी संस्मरण है कैलाश।
जी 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 जी। ये दोनों ही बहुत विरल संस्मरण आपने सुनाए। और नई धारा के संपादक उदयराज सिंह जब जीवित थे तो वे बताते थे कि जब भी MAHADEVI VERMA आती थी पटना तो उनके आवास सूर्यपुरा हाउस में ठहरती थी।
हाँ, तो मैं वहाँ मिली थी उनसे।
जी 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 जी।
तो इस संस्मरण के साथ ही कैलाश जी मैं आपसे रूबरू होना चाहता हूँ।
जी जी। जी जी।
आप एक यशस्वी अध्यापक हैं, समालोचक हैं, आपने MAHADEVI VERMA के साहित्य को पढ़ा है, पढ़ाया भी है।
हम्म।
तो MAHADEVI VERMA को दुखवाद की कवयित्री के रूप में सभी जानते हैं। महादेवी जी ने उस दुख को लोक धर्म से जोड़ा, किस तरह से जोड़ा और उनका दुखवाद क्या है, हमारे दर्शकों को आप समझाना चाहेंगे।
महादेवी का दुखवाद जो है वह यह है कि दुख में भी आह्लाद का अनुभव करना, जिसके बारे में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी लिखा है कि जिसे दुनिया वेदना कहती है वह अपूर्व उल्लास है, महादेवी जी ने कहा।
हम्म,
और मिट मिट कर बनने, घुल घुल कर बनने, जल जल कर प्रकाश, दूसरे को प्रकाश देने
प्रकाश।
हम्म,
में जो उल्लास है, उस उल्लास का अनुभव करती थी MAHADEVI VERMA।
हम्म, हम्म, हम्म,
और इसके बारे में जो मान्यता है वह भी यह भी है, जो दुखवाद आपने कहा, तो दुखवाद के बारे में यह कहा गया कि दुखवाद जो है वह इसलिए कि MAHADEVI VERMA ने दुख को, वेदना को स्वीकृति दी थी और स्वीकृति दी थी, उन्होंने स्वीकार किया, अंगीकार किया, और इससे उनमें लोक सेवा के प्रति नई भावना का संचार होता था।
जी जी। हम्म।
वे उससे बहुत ही प्रेरित होती थी। इसीलिए व्यंग में लोगों ने कह दिया और जो साहित्य के आलोचकों ने कि इसे दुखवाद माना जाए, क्योंकि इसमें व्यंग भी था कि उनको बहुत स्वीकृति है, दुख में वेदना से लोगों को तो घबराहट होती है, लेकिन नहीं, उससे वो प्रेरित होती थी, बहुत ही प्रेरित और प्रभावित होती थी, इसलिए उसमें कहा गया। MAHADEVI VERMA ने खुद ही स्वीकार किया है, लिखा है, दुख मेरे जीवन का ऐसा काव्य है, मेरा ऐसा स्रोत सूत्र है जो सबको बांधे रहता है, ऐसा सूत्र है जो सबको बांधे रहता है। सुख हमें मनुष्यता की सीढ़ी पर भले नहीं चढ़ा सके, लेकिन दुख को जो है बांटने से बहुत ही आत्मतुष्टि मिलती है। वो कुछ अपने शब्द इसमें मैंने जोड़ दिए, लेकिन यह महादेवी का ही लिखा हुआ है। और जैसा कि आपने अभी उल्लेख किया, बहुत ही शीर्षस्थ वह गीत है, मैं नीर भरी दुख की बदली, जो महादेवी का व्यक्तित्व है, जो व्यक्तित्व था या व्यक्तित्व जिसको हम कहते हैं, उनके जीवन में वह जो सेवा भावना थी, जैसा कि निराला ने बादल राग में भी दिखाया है, हिल हिल खिल खिल मिल मिल हाथ हिलाते तुझे बुलाते, विप्लव रव से छोटे ही है शोभा पाते, तो महादेवी ने भी उस जो महादेवी का बदली प्रतीक है, वह बदली जिसके लिए उनकी मंशा जो है मछली लोक सेवा के लिए, तर वितर करने के लिए, करुणा से तर वितर करने के लिए, सेवा से तर वितर करने के लिए। और उसमें यह भी लिखती है वो कि नव अंकुर बन के वह निकली, नव अंकुर, नई संभावनाएं बन के निकल गई, वह प्रतीक है। इसके विषय में आलोचकों ने बहुत चर्चा की है। दूसरा जो उनका है गीत, अली मैं कन कन को जान चली, सबका क्रंदन पहचान चली, बड़ा ही ख्यात गीत है।
ये तो
गीत तो उनका सधा हुआ है, बिल्कुल संक्षिप्त है, उसमें भाव जो है उसकी प्रभावान्विति है, भाव भी केंद्रित है और गीति कला इसलिए उनकी उत्कृष्ट हो गई। अलीमय कन कन को जान चली और उसी में वो कहती हैं सबको कर लयमान चली, सबको गतिवान करने के लिए वो उत्सुक हैं।
हाँ।
वो सबसे बड़ी बात है। उसमें केवल क्रंदन नहीं है बल्कि लोक धर्म का अभिनंदन है, लोक धर्म की स्वीकृति है।
क्या बात है।
और इसीलिए लोगों को वो चाहती हैं कि मैं दुख में रहूं। और सबसे बड़ी शिवनारायण जी, सबसे बड़ी बात मैं बताऊं आपको, जैसा कि लोग कहते हैं कि अभाव में या अकेलापन में उन्होंने दुख को स्वीकार किया, नहीं, जीवन में उनको बहुत सुख मिले थे। पिताजी भी बाद में, जैसा आप कहते हैं, भागलपुर बाद में मध्य प्रदेश में प्राध्यापक हो गए थे।
जी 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 जी।
और माता हेमरानी देवी तो वो धर्म में धुरीन थी, धर्म में और गीता और रामायण का पाठ करती रहती थी।
बिल्कुल।
महादेवी जी को उससे भी प्रेरणा मिली थी माता जी से।
उनसे प्रेरणा।
तो ऐसा नहीं है, वो उसमें भी सेवा भावना से महिलाओं को जगाया, महिलाओं को आगे बढ़ाया प्रयाग महिला विद्यापीठ के माध्यम से। तो वो अपने व्यक्तित्व के माध्यम से भी दूसरे को प्रकाशवान भासमान करना चाहती थी, है ना। जो रहस्यवाद है, वेदनावाद है जिसको हम कहते हैं, उसमें उसका एक पहलू जो रहस्यवाद में है कि असीम के लिए, अलौकिक के लिए, प्रियतम के लिए जिसको उन्होंने माना था, उसके लिए तड़प उनमें थी, बेचैनी थी, और वही बेचैनी रूपांतरित होता हो जाती थी लोक धर्म लोक सेवा के लिए।
हम्म।
और मधुर मधुर मेरे दीपक जल देखिए, जब मैं उसको पढ़ाता हूँ तो तन्मय हो जाता हूँ। वो मधुर मधुर दीपक जल में जो दीपक की जय यात्रा है, जलने में जो सुख है, वह महादेवी की साधना, वह साधिका महादेवी का है। जो वो जलती थी, उनकी साधना जो जलती रहती थी, अखंड अखंड रूप से जलती थी। और उसमें वो कहती हैं कि जल जल कर जो होता क्षय, और तब समीप आता है छलना मैं। वो असीम उतने ही समीप आते हैं जितने जलते हैं। जितना हम साधना करेंगे, जितना हम जलेंगे, उतना ही हम आगे बढ़ेंगे, प्रगति की ओर बढ़ेंगे। यह लोक जीवन में यह उन्होंने संदेश दिया मेरे बद और सिहर सिहर, हाँ हाँ, और मधुर मधुर विशेषण को देखिए कि जलने में भी आनंद है, उसे माधुर्य है।
बहुत अच्छी बात कही कैलाश जी आपने कि जल जल कर भी उन्होंने क्रंदन, हाँ।
सिहर सिहर यह दीपक जल, मदिर बदिर मेरे दीपक जल। मतलब ये जो विशेषण है छायावादी कवियों के विशेषण, खासकर महादेवी के विशेषण की मैं चर्चा कर रहा हूँ, इसको जो अर्थ व्यंजना है, इसके जो अर्थ का जो स्वर फूट रहा है, इसको देखिए कि जो जलने में सुख है वह सुख के में तैरने में सुख नहीं है, सुख के नद में तैरने में सुख नहीं है, जो जलने में सुख है। सुख में
ये कैलाश जी, यहाँ मैं आपको आपके साथ आपके विचारों से एक छोटा सा साझा करते हुए आपने बहुत अच्छी बात कही कि वो जल जल करके भी वो समाज को सुख देती थी, तो वो उनके क्रंदन में भी जो है अभिनंदन का एक अलौकिक सुख था जो उन्हें लोक धर्म से जोड़ता है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल
इसी भावना के साथ एक बार मैं पुनः दीदी मैं आपसे जुड़ना चाहूँगा। आप केवल कविताओं की बात तो कैलाश जी कर रहे थे, आप उनके गद्य को देखें अगर आप, जो उनके रेखा चित्र हैं, है ना, जो उनके अतीत की स्मृतियाँ या फिर अतीत के चलचित्र और स्मृति की रेखाएँ या फिर पथ के साथी जो संस्मरणों की किताब है, उनमें जो जीवों के प्रति उनके जो आश्रम में उनके परिसर में जो गायें थी, बिल्लियाँ थी, जो दूसरे जीव थे उनके साथ जो उनका साझा है, या जो उनके सेवक थे उन सबके साथ जो साझा था, उनसे भी उनके लोक धर्म का एक अलग प्रकार का आ, की के आयाम हमें हमारे
हाँ। स्मृति की रेखा। हम्म। रेखाएँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तादाद में।
बिल्कुल
सामने आते हैं। तो कुछ उनके गद्य पर प्रकाश डालते हुए दीदी उनके लोक धर्म के बारे में आप कुछ हमारे दर्शकों को बताएँ।
हम्म। लोक धर्म का समय था वो।
जी।
लोक धर्म का समय ये था कि पहले तो आप ऐसे भी आज तक भी आ, बिहार जो है वो लोकधर्मी राज्य है, पूर्णतया लोकधर्मी।
जी जी। जी जी।
और वो एक बड़ा ही विशिष्ट समय था जब महादेवी का विकास हो रहा था कवि और लेखक के रूप में।
जी जी।
तो MAHADEVI VERMA विद्यापीठ में थी, अब उसके पहले पढ़ रही थी।
जी जी।
तो जब वो पढ़ रही थी उसी उस समय महात्मा गांधी का बड़ा प्रभाव था चारों तरफ, जो संपूर्ण रूप से महादेवी के ऊपर पड़ा।
पढ़ रही थी, बड़ा बहुत प्रभाव था। जी जी।
महादेवी महात्मा गांधी के प्रभाव को इतना ज़्यादा आत्मसात कर सकी कि महात्मा जी पहले तो आपको देश आज़ादी की ओर ले जा रहे थे, समाज के अंदर जाने के बाद, समाज सुधार और लोक सुधार के बाद।
जी बिल्कुल। जी जी।
तो कौन किसको पकड़ता है। जैसे वो कभी जेल नहीं गई, कभी नारा नहीं लगाया उन्होंने, लेकिन वो, वो लगातार उनके साथ थी, उनके विचारों के साथ थी।
कभी नहीं, कभी ना, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक।
तो उनकी दृष्टि जो थी, लोक दृष्टि गांधीवाद से भी जुड़ती है और गांधीवाद से ही जुड़ती है, भी नहीं ही।
जी जी। जी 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 जी।
और लोक की पीड़ा को उन्होंने कैसे
भी ही
जी जी
आत्मसात किया, ये गद्य की
कहिए क्योंकि
जी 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 जी।
दृष्टि से मैं कहूँगी।
बौद्ध दर्शन से भी प्रभावित थे महात्मा बुद्ध से भी
जी जी।
तो महात्मा गांधी, बुद्ध बहुत पहले की बात हो गई,
थे।
जी जी बहुत बात है।
अभी लेटेस्ट तो महात्मा गांधी ही हैं।
महात्मा गांधी जी।
तो महात्मा गांधी के अनुसार इन, इनकी दृष्टि वैसी बन गई। अब जब दृष्टि बनी है तो समाज को देख रही हैं, तो इसी में आपने कुछ बातें कही हैं, बहुत सारी जो इनकी यात्राएं हैं, रेखाएं हैं, जो इनके निकट आ रहे हैं, जो उनके पड़ोस में रह रहे हैं, जो जिनको ये गौर करती हैं, उस सब के प्रति दया से और ममता से भरी हुई रहती और ये एक लोकधर्मी, लोक दृष्टि का व्यक्ति ही कर सकता है।
जी जी बिल्कुल। जी जी।
तो महादेवी जी के बारे में दो तीन हम आपको याद दिलाते हैं, और सारी चीज़ें लोगों को बहुत याद रहती हैं, लेकिन एक कथा है उनकी दिव्या, और उस कथा में एक बालिका की चर्चा है, जबकि ये बड़ी छोटी थी, नौ साल की थी तभी की चर्चा है, कि वो उसका दुख देखती थी कि रात दिन वो काम करती रहती थी, और उनकी दूसरी माँ जो छोटी माँ कहाती थी, वो तो भी उसको हर तरह से प्रताड़ित करती थी।
जी जी। दिव्या। जी जी।
अंततः वो बीमार पड़ी, उसका विवाह पता नहीं कैसे कर दिया गया, इनका भी हुआ था।
जी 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 जी।
इनको ये सुविधा थी कि ये अपनी तरह से जीवन जिए, उसको ये सुविधा नहीं हुई और वो मर गई।
जी जी।
तो उसके, उस लड़की के परिश्रम और उसके हर चीज़ से वो घबराए हुए रहते, रहती थी, रहती थी देख देख के।
हम्म।
ये उनका भीतर का एक, हाँ, उनके भीतर का एक समझिए जो लोकधर्मी जो स्वभाव था वही आता है देखने में कि और किसी की ओर नज़र नहीं जाके उनकी दृष्टि जाती है उस लड़की के दुख की तरफ। और उसने जो सुना था कि उसके नाना जी और नानी जी, दादाजी और दादी जी मर गए और वो तारा बन गए,
जी जी। जी जी।
तो वो अपनी माँ से कहती हैं, जो माँ तुम जब तुम जब तारा बनोगी ना तो हमको बता देना कि तुम किस जगह तारा बन जाओगी, और अभी मत बनना ताकि छोटी माँ कोई ना आए, मतलब वो तुम माँ हो छोटी।
क्या बात है। क्या बात है। क्या बात है क्या बात है बहुत सुंदर। हम्म। क्या बात है। जी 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 जी।
तो ये माँ, बच्चा, समाज, समाज की पीड़ा, दुख, इस सब को जो महादेवी जी ने लिखा है दिव्या में, वो लोकधर्मी है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
उसी जगह जीव दया की चर्चा, आज बहुत जीव दया की चर्चा चल रही है, लेकिन वो जीव दया जो है वो गिल्लू एक छोटी सी कहानी है, आपको याद होगा, एक गिलहरी को उन्होंने गिल्लू आधा नाम दिया था।
जी जी जी। जी जी। हाँ बिल्कुल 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 हाँ बिल्कुल बिल्कुल। गिलू गिलू का।
वो जब घायल हुई तब उसकी सेवा की उन्होंने, उसके बाद उसको पालती रहीं, और जब वो गिल्लू प्राण त्यागने का समय आया तो भी उनके हथेली पर आके गिल्लू ने प्राण त्यागा। इसको, इसका इतना मार्मिक विवरण उन्होंने किया है जो कोई क्या अपने बच्चे के
हम्म
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है,
बारे में कहेगा। तो महादेवी जी जिन्होंने जीवन में पारिवारिक सुख व्यक्तिगत रूप से नहीं भोगा, उन्होंने इन लोगों को बिल्कुल अपना संतान की तरह समझ के जो लोकधर्मी बातें कही हैं वो कोई दूसरा आज तक नहीं लिख पाया है, नहीं लिख पाया।
क्या बात है, नहीं कर सके। बहुत बहुत अच्छी चर्चा की दीदी आपने कि जीव मात्र के प्रति उनके मन में करुणा थी और इस करुणा का उद्रेक उन्होंने सामान्य जन के बीच उन्होंने देखा और किया। यही से एक बात मैं यह भी कहूँगा कि उनकी जो वरिष्ठ मित्र थी सुभद्रा कुमारी चौहान, वो स्वयं लोकधर्मी कवयित्री थी और उनके संसर्ग में रहकर भी इनके भीतर जो है जीवन के प्रति अनुराग और जीवन को एक अलग नज़रिए से देखने का दृष्टिकोण आया। कैलाश जी, चर्चा तो हम करेंगे, समय का बहुत अभाव है, तो हम आपसे संक्षेप में जानना चाहेंगे हाँ कि अपनी कविताओं को, जबकि उनके जीवन में जीवों से उन्होंने दुख लिया, इन सबको समेटते हुए कैसे उन्होंने अपनी कविताओं में दुख को पिरोया।
हम्म थोड़ा सा हम और कर संक्षेप में जान जी। बिल्कुल बिल्कुल आप सही कहें।
सही है।
ऐसा है कि वे बौद्ध दर्शन से प्रभावित थी। बौद्ध दर्शन से प्रभावित होने के कारण करुणा उनकी ज़िंदगी बन गई थी। करुणा और सेवा उनकी ज़िंदगी बन गई थी और वही उनकी शक्ति बन गई थी।
हम्म। हम्म।
तो महात्मा बुद्ध से प्रभावित होके जो उन्होंने कविताएँ लिखी है तो एक मशहूर है कि बीती रजनी प्यारे जाग जाग बेसुध जाग शीर्षक से है जाग। कंटकों की सेज है और आंसुओं का ताज।
वाह।
कंटकों की सेज है और आंसुओं का ताज, खिल उस सुभग गुलाब सा ही तुम आज। माने उसका, माने हूबहू शब्द नहीं कह रहे हैं, मत उस गुलाब सा ही तुम खिलो जो कंटकों में रहता है और ओस और अश्रुओं से भरा रहता है, उस तरह से खिलो। इस अंदाज में उन्होंने कह के कहा, फिर बीती रजनी प्यारे जाग। अब जो उस समय का जो माहौल था देश का, जो पराधीनता का माहौल था, उसमें भी लोग को जगाना चाहा उन्होंने कि जो पीड़ित हैं, दलित हैं, जो अंग्रेज़ों के द्वारा पीड़ित हैं दलित, तो उनकी सेवा करो और जगो, तुम सो नहीं, महात्मा गांधी की तरह सेवाशील बनो। तो यह बड़ा मुझे भाया, यह उनका विचार।
कैलाश जी, बहुत अच्छी पंक्ति आपने याद दिलाई हमारे दर्शकों को।
दूसरा, हम्म,
बीती रजनी प्यारे जाग, रात बीत गई दुख खत्म हुआ, अब तो हम सुख की ओर चलें।
प्यारे जाग, हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल,
और ये एक ऐसी पंक्ति है, ऐसा भाव मंत्र है जिसके द्वारा आज के इस पूरे कार्यक्रम को हम एक कंक्लूजन पर, एक निष्कर्ष पर ले जाते हुए दर्शकों हम आपसे कहना चाहेंगे, दुख जीवन का एक बुनियादी सत्य है।
हम्म हम्म हम्म
मतलब ये होता है या महत्वपूर्ण ये होता है कि उस दुख को हम कैसे व्यक्ति व्यक्ति के जीवन का, समाज के जीवन का, राष्ट्र के जीवन में पिरोते हुए उस दुख को लोकाभिमुख करें। और जब हम ये करते हैं तो कविता जनाभिमुख होती है, कविता सार्थवती होती है और उसका लोक धर्म जो है सामने आता है। ये MAHADEVI VERMA की कविता से हमें प्रेरणा मिलती है। तो आज की चर्चा को हम इसी बिंदु पर समेटते हुए आज हम आपसे विदा लेंगे और विदा के पहले अपने सभी अतिथियों के प्रति बहुत बहुत आभार निवेदित करते हैं कि आप लोगों ने इतना समय दिया और हमारे दर्शकों को आपने बहुत रोचक जानकारी दी।
और उसी तरह हम प्रफुल्ल रहें।
बहुत बहुत।